क्या आप बहुत सालों से प्रयास कर रहे हैं pregnancy conceive करने के लिए या फिर जल्द से जल्द आप माँ बनना चाहती हैं, तो आपके लिए 12 घंटे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और ये महीने के कुछ ही दिनों में आते हैं। इन 12 घंटों में ही आपके अंडे से एक सेल मिलता है जो कि आपके पार्टनर का होता है और फिर ये फर्टिलाइज्ड होता है और आपको बच्चा रुक जाता है। लेकिन इसकी संपूर्ण प्रक्रिया होती कैसी है, तो देखिए इसके लिए आपको कुछ बातों का ज़रूर विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। किसी भी महिला को अगर प्रेग्नेंट होना होता है तो उनके जो पीरियड्स आते हैं उस पीरियड्स के दिन को उन्हें याद रखना पड़ता है। इस पीरियड्स के फर्स्ट डे को जानने के बाद ही आप समझ पाएंगे कि आपके एक से एक अंडा कब बाहर निकलता है, जो कि pregnancy conceive कराने के लिए ज़रूरी होता है। महिला के जो यूट्रस की संरचना होती है, इस यूट्रस में दो ओवरीज पाई जाती हैं। ओवरीज का काम होता है ऑल्टरनेटिव बेसिस पे एक एग का निर्माण करना और फिर उसको फिलोपियन ट्यूब में भेज देना, और फिलोपियन ट्यूब इसको हर महीने के मिड पार्ट में कैप्चर कर लेती है, जहां पे वो 12 से 24 घंटे सुरक्षित रहता है। और इस दौरान अगर आपने संबंध बनाए तो उसी समय सेल आपके एग को फर्टिलाइज्ड कर देता है और then आपको बहुत जल्दी से pregnancy रुकती है, इम्प्लांटेशन का फेज स्टार्ट होता है और ये जो एक फर्टिलाइज्ड हुआ है वो बहुत जल्दी मल्टीपल सेल्स में डिवाइड होने लगता है और भ्रूण के शक्ल में बनने लगता है। लेकिन दोस्तों ये जो 12 घंटे होते हैं या 24 घंटे होते हैं, इसे निकालने की किस तरह से आपको समझदारी दिखानी है, यही मेन सवाल होता है। कई बार pregnancy conceive इसी वजह से नहीं होती है। तो हर महिला का जो पीरियड साइकिल होता है वो अलग-अलग होता है। अगर हम एक कॉमन पीरियड साइकिल की बात करें तो अगर आपके पीरियड साइकिल 21 दिन से 35 दिनों के बीच में आते हैं तो वो एक बहुत ही हेल्दी पीरियड साइकिल है और ऐसी महिलाओं को pregnancy रुकने के चांसेस 100% हर महीने होते हैं। जिस दिन आपका एग निकलता है उस दिन को आप नोट कर लीजिए और उस दिन से आप 14 दिन को कैलकुलेट कर लीजिए, या फिर आप दूसरा मेथड भी अप्लाई कर सकते हैं कि आपके पीरियड्स का संभावित डेट जो है इनमें से आप 14 घटा दीजिए दिन, तो जो भी डेट निकल के आता है वो आपके ओव्यूलेशन का डे होता है। और ओव्यूलेशन समझना हर महिला के लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप pregnancy प्लान कर रही हैं। अगर हिंदी में बात करूं तो इसी को अंडोत्सर्जन कहा जाता है और हर महिला इसी समय इसी घंटे, ये जो कुछ घंटे होते हैं यही pregnancy के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो अब सवाल है कि इसका पता लगा कैसे सकते हैं। तो ओव्यूलेशन के सिम्टम्स आप ज़रूर फील कर सकती हैं, लेकिन इस पे काफ़ी ज़्यादा आपको ध्यान रखना होगा। हर महिला को पीरियड्स के 10वें 11वें दिन के बाद से एक डिस्चार्ज सा फील हो सकता है जो ट्रांसपेरेंट होता है और ये वाटर के जैसा होता है, ट्रांसपेरेंट, इसमें कलर या फिर इसमें स्मेल नहीं होता है। अगर आपको दूसरा मेथड बताऊं तो इस समय हर महिला के शरीर का जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो हल्का सा बढ़ा हुआ फील हो सकता है। और तीसरा इसका बहुत महत्वपूर्ण संकेत होता है कि आपके पेट में क्रैम्प सा हो सकता है, पेट के निचले हिस्सों में दाएं या बाएं तरफ भी ये फील किया जा सकता है। ये तीन बहुत मेजर सिम्टम्स होते हैं जो ओव्यूलेशन को क्लियरली आपको घर बैठे जानने में मदद करते हैं।
लेकिन फिर भी कई बार महिलाओं के सवाल उठते हैं कि मैम मुझे ये सिम्टम्स फील नहीं हो रहा है, वो वाला सिम्टम्स फील नहीं हो रहा है या फिर कोई भी सिम्टम्स फील नहीं हो रहा है, तो ऐसे केसेस में आपको ओवुलेशन किट का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये किट आपके हॉर्मोन्स के बैलेंस की जांच करके आपको ये ज़रूर बता देगा कि आपका अंडा अब 12 घंटों में निकलने ही वाला है, क्योंकि ये जो ओवुलेशन किट होता है ये आपके ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का बैलेंस जांच कर लेता है और किसी भी महिला का जब एक निकलने वाला होता है, ओवुलेशन डेज उसके स्टार्ट होने वाले होते हैं, तो उनका ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये एक साइंटिफिक चीज़ है जो कि आपको ओवुलेशन किट ही जाँच करके बता सकती है। तो आप ज़रूर इन चीज़ों का सहारा लें, हर महीने अपने आप को देखें, समझें और सीखें कि किस तरह से ओवुलेट मैं कर रही हूँ। हर महिला का शरीर कोई ना कोई संकेत ज़रूर देता है। मैंने जो आपको ये तीन मेजर सिम्टम्स बताए हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको नोटिस कर पाती हैं तो समझ जाए कि रिलेशनशिप इसी समय मेंटेन करके रखना है। साथ ही साथ जिन महिलाओं के पीरियड्स इनरेगुलर है या फिर रेगुलर भी है, उन्हें भी पीरियड्स के दसवें दिन के बाद से अल्टरनेटेड बेसिस पर रिलेशन बनाने से pregnancy conceive होने के चांसेस हाई हो जाते हैं। आइडियली हो फ्रेंड्स के छोटे से वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगी pregnancy conceive करने में। अगर आप ऐसे ही वीडियोस को देखना चाहती हैं तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.